hello everyone this is vinyodh kumar barma and you are watching madhavan bk english classes तो आप सबों का एक बार फिर से स्वागत है madhavan bk english classes में आज मैं फिर लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही महत्पुन वीडियो आज के वीडियो में हम करने जा रहे हैं एक बहुत ही महत्पुन वीडियो है और यह लिया गया है chapter his first flight से ठीक है तो मैं बता दू कि this is a very important question from your board examination point of view so watch this video till the end so that you can get good marks in the examination okay so let's begin तो चलिए शुरू करते हैं देखते हैं question क्या है देखे question क्या कर रहा है why was the young seagal afraid to fly young seagal जो था वो उडने से भाइभीत था वो उसे उडने में डर लग रहा क्यों describe how the young seagal made his first flight या तो इस सवाल को ऐसे भी पूछा जा सकता है describe how the young seagal made his first flight की वर्नन कीजिए कि young seagal ने अपनी पहली उडान कैसे भरा ठीक है अब चलिए इसे देखते हैं देखिए कैसे लिखेंगे the young seagal was hungry and alone on his lazy young seagal जो था ठीक है वो अपने लेज यानि की पहाण का चटान का जो निकला हुआ भाग है ना जहाँ उसका घोसला था वहाँ वो अकेला था और बहुत ज्यादा भोखा था कई दिनों से उसने कुछ खाया नहीं था लेकिन यह यानि की young seagal जो था उन लोगों के साथ उड़ नहीं पाया उन लोगों के साथ उड़ने में इसको डर लग रहा था भाई भी भी था when he went to the age जब वो किनारे जाता था of the lace यानि चटान के जब वो किनारे जाता था and attempted to flap his wings जब अपने पंखों को फड़ फड़ाने का कोशिस करता यान कोशिस किया he became afraid वो भैभीत हो जाता था he was very hungry वो बहुत ज़्यादा भूखा था when he saw his mother tearing at a piece of face जब उसने देखा कि उसकी मा जो है एक मचली का टुकड़ा जो है वो फाल रही थी अपने चोंच से he cried begging her to bring him some food वो चिलाया मांगते हुए कि मुझे कुछ भोजन लाके दो अपनी मा से वैसा जो है बोलाओ she picked up a piece of face and flew and flew across to him with it उसके बाद जो है उसकी मा ने क्या किया एक मचली का जो टुकड़ा है अपने चोंच से उठाया और इसके चारों और वो उड़ने लगी घूमने लगी he leaned out eagerly trying to get nearer to her उसके बाद जो यंग सीगल हो क्या किया उसकी और परवृत हुआ वो जुका उसकी और जाने का प्रियास किया इसने उसके पास निकट जाने का कोशिस किया चलिए आगे देखते हैं when she was just opposite to him she halted देखे क्या का था when she was just opposite to him जब वो सीधा इसकी बीपरित था ठीक है she halted तो उसकी मा जो है एकदम रुग गई मौसलेस हो गई है ना नजदीक नहीं आई क्यों चोकि वो चाहती थी उसको गिराना नीचे खाई में उसके नीचे बिल्कुल खाई थी और इसी वज़े से वो उसके निकट नहीं आई maddened by hunger देखे भूख से तो पागल था ही he dived ate the fish वो मचली पर जपटा मार दिया जपटा मारा उसने मचली पर जोर से क्योंकि वो भुखा था बहुत ज़ादा with a loud scream he fell into a space उसके बाद वो जोर से चिखते हुए चिलाते हुए एकदम सीधे नीचे गिरा खाई में एकदम खुले जगह में he flapped his wings and sword upwards उसके बाद क्या उसने नीचे जब वो गिर रहा था उसने अपने पंखों को फड़ फड़ाया और उपर की और उड़ने लगा अब पहले तो वो headlong गिरा लेकिन वो जो है कुछ देर गिरने के बाद क्या है कि उसके पंखों में जब हवा लगी उसके बाद वो उड़ने लगा उसके पंख खुद से खुल गए और वो उड़ने लगा और इस तरह से वो माथे के बल सिर के बल नहीं गिर रहा था और वो पर संसा करने लगे सबी लोग क्योंकि उन्होंने उड़ना सीख लिया था उसका जो डर था वो गायब हो चुका था इस तरह हम कह सकते हैं कि उसने जो है इस तरह से अपनी पहली उड़ान भर लिया था तो ये था हमारा आज का question आसा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा important question है तो आपको अगर इसी तरह के सवाल चाहिए जो कि आपके examinations में question आएंगे तो बने रहे हमारे साथ या अगर आप इस channel से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाएए क्योंकि इस channel में आपको इसी तरह के interesting videos मिलेंगे जो कि आपके examinations में बहुत ज़्यादा helpful होंगे So that's all for today, see you in the next video, thanks for watching this video